गाइस फाइनली मैंने देख लिया है Janhvi Kapoor की जो मूवी आई है Good Luck Jerry, Hotstar पर ऑलरेडी रिलीज हो गई है, तो मैंने देख लिया है। और देखो इस मूवी को रिव्यू करने के लिए मतलब कुछ भी नहीं है यार, क्या ही बोलूं, कोई स्टोरी ना, मतलब कुछ भी नहीं है स्टोरी को रिव्यू करने के लिए।
बात तो सही है।
मतलब अच्छा हुआ भाई इसको आपने ओटीटी पे लॉन्च किया, बहुत अच्छा हुआ। मतलब अगर सिनेमा घर पे रिलीज होता ना तो ये मूवी कहाँ जाता किसी को पता भी नहीं चलता कि कहाँ फेंका गया यह मूवी। चलो इस वीडियो में पूरी बात करेंगे एक्चुअली में इस मूवी में क्या है और स्टोरी क्या है। चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो जैसे कि ट्रेलर में हम लोगों को मतलब 90% मूवी समझ में आ गया था, मतलब कुछ अलग नहीं रहा, जो ट्रेलर में था उसी को देखकर हम लोग पूरा ही समझ गए। मूवी भी सेम है, मतलब कुछ चेंजेस नहीं है। सेम ट्रेलर अगर आप लोगों ने देख लिया है तो नाइन्टी परसेंट हम मूवी समझ जाओगे क्या है। चलो अब स्टोरी लाइन की बात करते हैं। तो देखो जानवी एक नॉर्मल मिडिल क्लास फैमिली से रहती है, उसकी एक माँ रहती है, उसकी छोटी बहन है, उसके पापा रहते हैं, चार लोग एक साथ रहते हैं। और पता चलता है थोड़े दिन बाद की मतलब जानवी की जो मॉम है उनको कैंसर है, ठीक है। तो उसके इलाज के लिए डॉक्टर ने कम से कम 25 से 30 लाख रुपए मांगे। अब ये दोनों बहन परेशान रहते कि पैसा एक्चुअल में लेकर आए। तो ये एक दिन जाते हैं मार्केट में ये लोग, तो वहां पर एक ड्रग माफिया से इनका मतलब मुलाकात हो जाता है सडनली। तो वहीं से इनकी जो है ना शुरुआत स्टार्ट हो जाती है। अब ये जाती है दोबारा उनसे काम मांगने के लिए, ठीक है, कि एक्चुअली मेरे को ऐसे ऐसे काम चाहिए। वो बंदा काम दे देता है, ठीक है। काम देने के बाद से अब ये धीरे धीरे ड्रग सप्लाई करने लगती है, यहाँ वहाँ छोटे मोटे ड्रग सप्लाई करते करते ये बड़े हो जाती है। अब जो लास्टली फाइनल आता है ना, तो एक बड़ा डील आता है, तो उसमें ये थोड़ा सा Janhvi Kapoor ना हेर फेर कर देती है कि वो ड्रग इधर से उधर कर देती है। मतलब देखो एक्चुअली में अगर बताए ना ये मूवी में कुछ नहीं है। मतलब अगर तुम बोर हो रहे हो तो आराम से घर पे बैठो, खाना खाते हुए या नाश्ता करते हुए इस मूवी को देखो। डेढ़ घंटे की मूवी, एक घंटा पैंतालीस मिनट की मूवी, अगर इसको गाने निकाल दो, दो गाने इसमें से दो तीन गाने निकाल दो, तो डेढ़ घंटा की मूवी आसपास आ जाएगी भाई। देखो Janhvi Kapoor का एक्टिंग मेरे को वो तो एकदम बकवास लगा, उतना खास मेरे को कुछ, सच बता रहा हूँ, कुछ एक्टिंग नहीं लगा मेरे को। Janhvi Kapoor के बारे में बोलूँ तो एकदम बेकार एक्टिंग। अगर इस मूवी में बोलूँ ना भाई, तो शुरू से लेके लास्ट तक जिस बंदे ने मतलब मूवी को मतलब संभाल के रखा कॉमेडी के हिसाब से या डायलॉग या एक्टिंग बोले तो भाई साहब मेरे हिसाब से वो दीपक भाई और एक साहिल भाई, इनकी एक्टिंग मतलब जब भी ये आते हैं ना फ्रेम में या स्क्रीन पे जब भी आएंगे ना तुमको हंसी छूटेगी छूटेगी, सच बता रहा हूँ। ये दोनों ही ने मूवी को संभाल के रखा। मतलब देखो जानवी का छोड़ के मेरे को सबका एक्टिंग बहुत अच्छा लगा। मूवी नॉर्मल है एकदम, मतलब कोई स्टोरी नहीं है, जो ट्रेलर में था सेम है, मतलब सेम स्टोरी है, ड्रग का है, वो ड्रग इधर उधर करती है, मतलब यही चीज है। तो कोई उतनी खास मूवी नहीं है भाई। मैं पांच में से इसको सिर्फ एक स्टार दूंगा, क्योंकि भाई साहब किसी की मतलब कोई कहानी कुछ नहीं है यार, बताओ तो कुछ नहीं है इस मूवी में भाई। तो चलो यार, उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। और अगर आपको देखना है ओटीटी प्लेटफॉर्म तो आप Hotstar पे ये मूवी जाकर देख सकते हो, उतनी खास है नहीं मेरे हिसाब से, आपको नहीं देखना है अच्छा, क्योंकि ट्रेलर आप देख लो, आप मूवी पूरा देख लोगे।